Atm wallet के अंदर आपका पैसा पड़ा है, दोस्तों कितना भी हो अगर 20 रुपे से या 20 रुपे से उपर का amount है, आपको zero amount में आप पैसा bank account में बैश सकते हों दोस्तों तो यहाँ पर देख लिए मेरा bank account में रुपए 128 रुपए पड़ा है अभी मैं आपको live पूर पिये 30 रुपए bank account में बेच के दिखाऊंगा zero amount के अंदर तो इस पर आपको click कर देना है click करने के बाद में आपके सामने center पेस आ जाएगा फिर send to bank account पे आपको click कर देना है send bank account पे click करने के बाद में यहाँ पर आपको amount डाल देना है तो मैं यहाँ पर 30 रुपए डाल देता हूँ फिर इस button पे आपको click कर देना है और फिर आपको mobile number choice करना है कि कौन सी bank में आप बेजना चाते हो तो मैं यहाँ पर bank नाम select कर दिया हूँ और यहाँ पर account number सब कुछ आ जाएगा फिर आपको यहाँ पर click कर देना है यहाँ पर जब आप click करोगे तो दोस्तों यहाँ पर successful आपका payment bank account में बेज दिया जाएगा अब हम जाके देखते हैं bank account के अंदर यहाँ पर अपना payment चला जा चुका है अब आपको live proof में दिखाता हूँ यहाँ पर live proof देख लीजिए मेरा पैसा bank account में आ चुका है दोस्तों मेरा कोई भी चार्ज नहीं कटा है आपके सामने live proof मेंने bank account में पैसा बेज दिया है यहाँ पर UPI से पेटियम वॉलिट से तो दोस्तों मेरा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को अभी तक आपने subscribe नहीं किया तो दोस्तों subscribe कर दे और